नमस्कार, मैं हूँ Home Cook Ruma और मैं करती हूँ आपका स्वागत Dear food में। आज हम बनाने वाले हैं एग सैंडविच। इसे बनाने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे उबले हुए अंडों का। ये होने वाला है थोड़ा सा डिफरेंट और बहुत ही टेस्टी। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। Now join me, will cook together.
इसे बनाने के लिए हम ले रहे हैं यहाँ पर हाई फाइबर ब्राउन ब्रेड। आप कोई भी ब्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर मैंने लिया है एक छोटा सा प्याज, एक हरा मिर्च, थोड़ा सा धनिया पत्ता और ये है पालक साग या फिर आप बेबी स्पिनच ले सकते हैं। और ये है दो उबले हुए अंडे, मैं इसे उबाल ली हूँ और ठंडा कर ली हूँ। एक बर्तन लेंगे हम, उसमें बिल्कुल गर्म पानी डालेंगे, या तो आप ऐसे बर्तन में कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली गैस पर कर सकते हैं। और पालक को पाँच मिनट के लिए उसमें सोक करके रखेंगे। पानी बिल्कुल ज़्यादा गर्म है ताकि पालक जो है उसका थोड़ा कच्चापन चला जाए। और इस तरह से उसे पानी निचोड़ कर उसे निकाल कर कट कर लेना है हमने। और इसके बाद हमने प्याज को कट कर लेना है। क्वांटिटी कम या ज़्यादा अपने हिसाब से रख सकते हैं। और इसके अलावा आप दूसरे हर्ब्स या वेजिटेबल्स भी यूज़ कर सकते हैं। अंडों को इस तरह से हमने हाथों के बीच में जब आप इसे रब करेंगे तो इस तरह से आसानी से इसका छिलका निकल आता है। अब एक बोल लेंगे और उसके ऊपर हमने एक ग्रेटर की हेल्प से एग को ग्रेट कर लेना है, या फिर आप हाथों से भी इसे क्रश कर सकते हैं। अब हमने इसमें सारे कटे हुए वेजिटेबल्स को डालना है और इसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, काली मिर्च थोड़ा सा डालेंगे और कोई भी सीजनिंग आप डाल सकते हैं। मैं पिज़्ज़ा सीजनिंग का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पर क्रीम चीज़ ली हूँ। आप कोई भी ब्रांड का क्रीम चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं या मेयोनीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर अपने पसंद का सॉस। आप जो भी चीज़ पसंद है इस मिक्सचर में आपको डाल देना है और ये रेडी कर लेना है। इसके बाद हमने ब्रेड को लेना है और जैसे कि एक अंडे से हम एक सैंडविच अच्छी तरह से रेडी कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने चार ब्रेड लिया है और हमने बहुत अच्छी तरह से बटर में उसे दोनों ही तरफ अच्छा सा ब्राउन करके सेक लेना है। तो आप देख रहे हैं ये रेडी है। और हमने दूसरे पेयर ऑफ ब्रेड को भी इसी तरह से रेडी कर लेना है। तो आप देख सकते हैं ये रेडी है। अब इसके बाद हमने ये जो मिक्सचर रेडी किया है उसको इसके ऊपर स्प्रेड करना है। और ये मैं क्रंच के लिए डाल रही हूँ चिप्स, अगर आप चाहे तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ बिल्कुल ऑप्शनल है। इसे अच्छी तरह से सेट करिए, दोबारा से सेकने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसे नाइफ से कट करिए।
और ये रेडी टू सर्व है। आप देख सकते हैं ये कितनी अच्छी तरह से स्टफ़ हुआ है और इसमें एग का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो आप ज़रूर ट्राई करिए। वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe और कमेंट करना ना भूलिए। और अगर आपकी कोई मास्टर रेसिपी है जो मेरे थ्रू आप लोगों तक पहुंचाना चाहते तो आप मुझे जीमेल कर सकते हैं। And I will see you in the next one. Till then keep eating and take care.